नमस्कार दोस्तों, HFF adda में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में सुरक्षा बलों पर हुए नक्सली हमले का मास्टरमाइंड माड़वी हिडमा इस समय चर्चा में है। तीन अप्रैल को बीजापुर में हुए नक्सली हमले में माओवादियों को हिडमा ही लीड कर रहा था। हिडमा की मौत की खबर समय-समय पर फैलती रहती है, लेकिन हर बार किसी नई बड़ी वारदात में उसका नाम आ जाता है। हिडमा के बारे में पुलिस और सुरक्षा बल के पास भी ज़्यादा जानकारी नहीं है। न्यूज़ वेबसाइट दैनिक भास्कर ने हिडमा के बारे में जानने के लिए एक पूर्व नक्सली कमांडर बदरना का इंटरव्यू लिया, जो साल 2000 में सरेंडर कर चुका है और ये इस तरह का ऐसा पहला इंटरव्यू है। बदरना बताते हैं कि साल उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने ही हिडमा को माओवादी संगठन में भर्ती किया था। उस वक्त वो महज 16 साल का था। उसके गांव पूर्ववर्ती में माओवादियों की ग्राम राज्य कमेटी ने उसे चुना था। भर्ती की प्रक्रिया बदरना ने ही पूरी की थी। उसके साथ कई और बच्चे भी थे, उन्हीं में आज का मशहूर नक्सली पापा राव भी था। बच्चों के लिए माओवादियों में बालल संगम नाम से एक संगठन होता है। हिडमा की शुरुआत उसी से हुई। बदरना आगे बताते हैं कि दुबली पतली लेकिन चुस्त कद काठी वाला हिडमा बहुत तेज तर्रार था और चीज़ों को बहुत तेजी से सीखता था। उसकी इसी काबिलियत की वजह से उसे बच्चों की विंग बालल संगम का अध्यक्ष बनाया गया। गोंड समाज से आने वाले हिडमा की शादी माओवादी संगठन में आने से पहले हो चुकी थी। हिडमा नाम उसे संगठन ने दिया था। अब बस्तर में माड़वी हिडमा कई नामों से जाना जाता है। माओवादियों का अपना एजुकेशन सिस्टम और कल्चर कमेटी होती है। यहाँ हिडमा ने पढ़ाई करने के साथ गाना बजाना सीखा। क्रांति गीत और कुछ खास तरह के वाद्य यंत्रों को बजाना सीखना माओवादियों के प्रशिक्षण का हिस्सा होता है। बदरना बताते हैं, हिडमा जितना अच्छी तरह एम्बुश लगाना सीख रहा था, उतना ही अच्छा वह वाद्य यंत्रों को बजाने में भी था। उसकी आवाज़ में भी दम है। उसकी तेज़ी का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वह प्राथमिक उपचार की शिक्षा लेने में भी सबसे आगे था। ट्रेनिंग के बाद हिडमा की पहली पोस्टिंग महाराष्ट्र के गढ़चिरौली में की गई थी। बदरना बताते हैं, 2010 में ताड़मेटला में छिहत्तर जवानों की हत्या के बाद उसे संगठन में अहम जिम्मेदारी दी गई। इसके बाद झीरम घाटी के हमले की रणनीति भी हिडमा ने ही तैयार की। 2017 में सुकमा के बुरकापाल में सेंट्रल रिजर्व फोर्स पर हुए हमले का मास्टरमाइंड भी वही था। बदरना कहते हैं, अपनी उम्र में किसी भी माओवादी से वह बहुत आगे था। बदरना इस बारे में कहते हैं, अभी फिलहाल तो मैं हिडमा से नहीं मिला, लेकिन वो जिंदा है ये जानता हूँ। मैंने करीब 10 साल पहले उसे देखा था, तब वो वैसा ही था जैसा हमने भर्ती किया था। उस वक्त 30 से 31 साल का रहा होगा, अब तो वह 40 से 41 साल का होगा। हिडमा लड़ाई की रणनीति बनाने में इसलिए ज़बरदस्त है क्योंकि उसे आधुनिक तकनीक का बहुत ज्ञान है। बदरना कहते हैं, यह बात बिल्कुल सच है। उसे तकनीक से बचपन में भी लगाव था। वह अपने हर हमले का वीडियो बनाता है ताकि उस हमले के कमज़ोर पॉइंट और मजबूत पॉइंट पर बाद में माओवादी फौज के बीच चर्चा कर सके।
हर हमले के बाद संगठन के अन्य लोग और हमले में शामिल कमांडर से लेकर सिपाही तक सब लोग इस वीडियो को देखते हैं और उसकी समीक्षा करते हैं ताकि पता लगाया जा सके कि आखिर कहाँ चूक हुई और कहाँ हमने पहले से बेहतर किया। जबकि सुरक्षा बल ऐसा नहीं करते, वहाँ रणनीति एसी में बैठकर वह अफसर बनाते हैं जिन्हें फील्ड में लड़ाई के लिए नहीं जाना और फील्ड में जाने वाले सिपाही को बस निर्देश दिया जाता है। संघर्ष के बाद सफलता या असफलता की समीक्षा के लिए भी केवल अफसर बैठते हैं।